नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी को ज़रूर दबाइए। दोस्तों, अपार शक्ति का स्रोत भगवान शिव को माना जाता है। शिव की शक्ति को इतना विनाशकारी कहा गया है कि तीनों लोगों को वो एक ही पल में ध्वस्त कर सकते हैं। दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में कैलाश पर्वत से जुड़ा एक बहुत बड़ा रहस्य बताने वाले हैं, जिसे जानकर शायद आप दंग रह जाएंगे। दोस्तों, पुराणों की माने तो भगवान शिव आठवें आयाम में निवास करते हैं, जिसे कैलाश कहा जाता है। इसलिए इसके नाम से एक पर्वत का नाम भी कैलाश पर्वत पड़ा है। दोस्तों, भगवान शिव भौतिक दुनिया में इसी पर्वत पर निवास करते हैं। वैसे तो दुनिया का सबसे ऊंचा पर्वत दोस्तों माउंट एवरेस्ट को कहा जाता है, जिसकी ऊंचाई जो है वो लगभग 8,848 मीटर है। दोस्तों, इसके साथ इस पर्वत पर 4000 लोगों से अधिक लोग माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई कर चुके हैं। दोस्तों, दूसरी तरफ कैलाश पर्वत सिर्फ 6638 मीटर ऊंचा है, लेकिन एक रहस्य की बात यह है कि आज तक कोई भी इंसान इस पर्वत पर चढ़ाई नहीं कर सका है। इसका पीछे का कारण क्या है, ये दोस्तों बहुत बड़ा रहस्य बना हुआ। दोस्तों, साल 1926 में दो एथलीट सरकारी कर्मचारियों ने दोस्तों कैलाश पर्वत पर चढ़ने की कोशिश की थी, लेकिन जब उन्होंने इस पर्वत पर चढ़ाई शुरू की तो उन लोगों ने पाया कि उन्हें दिशा भ्रम हो रहा है, यानी वो कभी उस पर्वत पर चढ़ रहे होते हैं तो कभी उसे उस पर्वत से वो नीचे उतर रहे होते हैं। दोस्तों, उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि आखिर हो क्या रहा है। इसी प्रकार एक और पर्वतारोही उस पर्वत पर चढ़ने के लिए आया। उस पर्वतारोही की माने तो जैसे ही उसने अपना पहला कदम पर्वत पर रखा, वैसे ही उसकी धड़कन बढ़ गई। कुछ देर बाद उसकी धड़कन और तेज हो गई, जिसके चलते वो वापस लौट आया। दोस्तों, आखिर क्या है इस पर्वत का रहस्य जो कोई भी व्यक्ति इस पर्वत पर नहीं चढ़ सकता? दोस्तों, दरअसल वेदों में कहा गया है कि इस पर्वत पर भगवान शिव रहते हैं और इस पर्वत पर भगवान शिव भौतिक दुनिया में यानी कि हमारी दुनिया में आते हैं। तो आज हम आपको बता दें इसके पीछे का वैज्ञानिक कारण भी। दोस्तों, ये जगह बहुत रेडियो एक्टिव है, जिसका असर हम पर पड़ता है। इसके साथ पुराणों में कहा गया है कि भगवान शिव एक महाशक्ति थे, वो देवों के देव थे। इसीलिए दोस्तों निश्चित ही वहाँ पे कोई बड़ी शक्ति दोस्तों वहाँ है, इसीलिए वहाँ पर कोई भी पर्वतारोही की हिम्मत नहीं होती चढ़ने की। अगर कोई कोशिश करता है दोस्तों तो वो घूम फिर के उसी स्थान पे आके रुक जाता है। लेकिन आज भी वो रहस्य बना हुआ है कि आखिर कोई क्यों उस पर्वत पर नहीं चढ़ पाता है। तो उम्मीद करता हूँ कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप लोगों के लिए लाभदायक सिद्ध होगी और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।